हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लेकर के आए हैं सलवार की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो ये कुछ इस तरह से फ्रेंड्स, मैंने जो इस टाइम कपड़ा ले रखा है, ये मैंने बेल्ट का कपड़ा ले रखा है, इसकी मैं बेल्ट बना रही हूँ। तो मैं बेल्ट का कपड़ा मैंने पहले ही एक साइड से कट कर लिया था, तो वो बचा मेरा, यानी कि ये मैंने बेल्ट रख दी छत्तीस इंच, सॉरी छब्बीस इंच, छब्बीस इंच मैंने बेल्ट रखी है। तो ये छब्बीस इंच मैंने कुछ इस तरह से बेल्ट रख ली। आप अपने अनुसार रख सकते हो। नॉर्मली बेल्ट अगर जो आपकी कमर बत्तीस है तो हम उसको रख सकते हैं इक्कीस बाईस, लेकिन ये मैंने छब्बीस इंच रखी थोड़े हेल्थ के हिसाब से। तो मैंने इसको छब्बीस इंच बेल्ट रख ली कुछ इस तरह से, यहाँ से इस तरह से। और ये मैंने चौड़ाई में जो रखूँगी मैं इसकी नौ इंच बेल्ट रखूँगी, मुझे नौ इंच बेल्ट चाहिए कुछ इस तरह से। तो यहाँ से भी मैं इस तरह से ही कट कर दूँगी। तो नौ इंच मैं बेल्ट रख लूँगी चौड़ाई में और लंबाई में छब्बीस इंच। तो फ्रेंड्स ये कुछ इस तरह से मैंने बेल्ट की चौड़ाई और लंबाई ठीक ठाक नाप ली और मैंने अब जा इसको इसको कट कर लूँगी। कट में कुछ इस तरह से करूँगी, देखो यहाँ से कट कर लूँगी मैं इसको, यहाँ से कट करते हुए कुछ इस तरह से। और मैंने जो कपड़ा, ये बेल्ट तो मेरी एक साइड से निकल चुकी है, लेकिन इसका कपड़ा मैंने जो मुझे कंप्लीट सलवार बनानी तो वो कुछ इस तरह से बनानी है फ्रेंड्स। तो ये मेरा कपड़ा देखो इस तरह से है, इस तरह से मैंने ये कपड़ा यहाँ से इस तरह से यहाँ को फोल्ड कर लिया। फोल्ड कुछ इस तरह से कर लिया जब मैंने यहाँ से बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको मैंने फोल्ड कर लिया कुछ इस तरह से। जो मेरा एक्स्ट्रा दिख रहा है इसको मैं काट लूँगी, यानी कि कटिंग कर सकती हूँ इसकी आराम से। तो मैं इसको कटिंग कर लूँगी कुछ इस तरह से, कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा उसको कटिंग करने में फ़ायदा है। और इकसार कर लीजिए पहले उसको बहुत अच्छे से इकसार कर लीजिए, फिर इसको कटिंग करिए। पहले उसको इकसार कर लीजिए फिर उसकी कटिंग करिएगा। तो मैंने कुछ इस तरह से इसको पहले इकसार कर लिया। इकसार कुछ इस तरह से करते हुए अब मैंने इसको यहाँ से कटिंग करने के बाद अब फिर मैं इसको सलवार को कट करूँगी। तो फ्रेंड्स मैंने कुछ इस तरह से इसको पहले कटिंग कर लिया। अब यहाँ से इसको इस तरह से मैंने पकड़ करके यहाँ से देखो बहुत ही अच्छा होगी हमारे, बिल्कुल इकसार हो चुकी। तो मैंने कुछ इस तरह से कटिंग करने के बाद अब मैं यहाँ से इस तरह से मैं इसको फोल्ड कर लूँगी बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ। तो यहाँ से मैंने ये फोल्ड कर लिया। फोल्ड मैंने कुछ इस तरह से कर लिया।
इस तरह से मैंने फोल्ड करने के बाद ये मैंने जो फोल्ड किया है, ये मैंने यानी कि सलवार की मोहरी है तो मैंने ये पाँच इंच फोल्ड करी है और इसकी जो लेंथ रख रही हूँ मैं, ये मैंने इकतीस इंच रखा है, यानी कि बत्तीस ने रख के इकतीस इंच। लेकिन आप अपने अनुसार रख सकते हो, सलवार वैसे बत्तीस इंच की होती है, लेकिन इनकी लंबाई कम है तो मैं इकतीस इंच ही रखूँगी। तो मैंने इकतीस इंच इसकी लेंथ रख ली और यहाँ से जो मैंने एक्स्ट्रा रखा है, ये दो इंच रखा है। दो इंच कुछ इस तरह से रखने के बाद अब मैंने, अब यहाँ से मैं इधर से भी इस तरह से ही नाप लूँगी। इधर की साइड देखो, मैंने कुछ इस तरह से निशान लगा दिया। बहुत ही आसान तरीके से निशान इसका लगा करके बिल्कुल इस तरह से ही इसको कट कट कर लूँगी। इधर की साइड भी मैंने बत्तीस, सॉरी इकतीस इंच ही रखा है। तो मैं अब जो इसको यहाँ से इस तरह से म्यानी कट कर लूँगी, यानी कि इसके लिए म्यानी के लिए ये इस तरह से मैं कट कर लूँगी। तो मैं म्यानी के लिए कट कर रही हूँ कुछ इस तरह से यहाँ से। और ये मेरी कलियाँ हो जाएँगी, दो कली हैं और दो इसमें है और ये मेरी मोहरी है सलवार की, पाँचों की मोहरी। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से मैंने इसको यहाँ से कट कर लिया। कुछ इस तरह से कट करने के बाद अब मैं यहाँ से भी देखो ये मैंने, आप अपने अनुसार रख सकते हो, लेकिन मैंने ये जितना था मैंने उसी के अकॉर्डिंग यहाँ कट कर लिया। अब मेरी सलवार के प्लेटें भी बहुत बढ़िया बैठेंगी क्योंकि अच्छा घेर आया है इस तरह से कटिंग करने में। सलवार में बहुत ही बढ़िया घेर आता है और अच्छी प्लेटें डल जाती हैं, कुछ ज़्यादा प्लेटें डल जाती हैं इस तरह से कटिंग करने में सलवार को। तो कुछ इस तरह से हमने जब कटिंग कर लिया, अब हम यहाँ से अब कर देंगे इसकी यानी कि सिलाई। तो ये हमने कुछ इस तरह से रखते हुए अब हम करेंगे। देखो ये मैंने इस तरह से यहाँ देखो ये कलियाँ मैं सिल लाई और इधर भी ये वाली कली भी मैं सिल के लिए आई। कुछ इस तरह से देखो हमने ये कली भी सिल ली और ये कली भी सिल ली, दोनों कलियाँ हमने इस मोहरी में सिल ली। देखो एक कली ये रही हमारी और एक कली ये रही है ना। अब हम उसको दूसरे कपड़े को लेंगे, यानी कि दूसरे सलवार के मोहरी को लेंगे। इस तरह से कली से कली हम ज्वाइंट से ज्वाइंट ही मिला देंगे तो हमारा बहुत ही, ही अच्छा सलवार का लुक बैठेगा। तो हमने फ्रेंड्स कुछ इस तरह से हमने कली से कली मिला दी, तो ये हमारा बैक साइड रहेगा जो हमने इस टाइम ले रखा है हाथ में, ये हमारा बैक साइड रहेगा। कुछ इस तरह से सिल देंगे हम इसको। अब हम सिलते हैं कुछ इस तरह से और इधर की साइड से भी हम इधर की साइड से इस तरह से सिल देंगे। ये हमने इधर से भी इधर से भी, तो हम दोनों साइड से सिल देंगे यहाँ कुछ इस तरह से।
तो मैंने ये इस तरह से सिलाई लगा दी और ये सीधी सिलाई लगाती जाऊँगी एकदम। ये इस तरह से मैंने सिलाई लगाई और यहाँ से भी मैं इस तरह से ही सिलाई लगाती जाऊँगी कुछ इस तरह से। ये ना मैंने बेल्ट बना रहे हैं हम सलवार की मोहरी की, सॉरी, यानी कि सलवार की बेल्ट जो हमें, जिसमें हमें प्लेटें डालनी है। तो कुछ इस तरह से हमने ये सिलाई कर लेंगे और यहाँ से भी इस तरह से हम सिलाई लगाते हुए एक पैर की इधर की साइड से भी, इधर की साइड से भी हम दोनों साइड से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ से भी इधर को भी हम सिलाई लगा करके कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंड्स कुछ इस तरह से। अब ये हमने यहाँ से सिलाई लगा करके अब यहाँ इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। यहाँ को हमारा कमर बंद डल जाएगा और यहाँ इस तरह से हम सिलाई लगाते हुए जाएँगे। तो मैंने इस तरह से ये सिलाई लगा दी और ये यहाँ से सिलाई लगाते हुए गए। कुछ इस तरह से अब हम प्लेटें डाल लेंगे। तो हम ये एक साइड से डाल रहे हैं इस टाइम, बैक फ्रंट की एक साइड से हम प्लेटें डाल रहे हैं इस टाइम। तो हम ये इस टाइम एक साइड से प्लेटें डालते हुए कुछ इस तरह से चले जाएँगे, है ना। कुछ इस तरह से देखो, पहले हम एक साइड तो हम इधर से डालेंगे और दूसरी साइड हम दूसरे हाथ से डाल देंगे। एक एक साइड की हम राइट हाथ से, एक एक साइड की हम बाएँ हाथ से इस तरह से। ये हम लेफ़्ट हाथ से डाल रहे हैं, वो वाली हमने राइट हाथ से डाली है। तो कुछ इस तरह से ही प्लेटें डालते जाते हैं। तो हमने ये इस तरह से प्लेटें डाल ली। तो इस तरह से प्लेटें डालते हुए कुछ इस तरह से हमने प्लेटें डालते जा रहे हैं हम। और ये हमने इस तरह से प्लेटें डाल के तो ये हमने इस तरह से प्लेटें डालते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमने कुछ इस तरह से प्लेटें सारी डाल दी और डालने के बाद जो हमारा कपड़ा ये इधर से एक्स्ट्रा बचा हमने इसको इस तरह से सिल दिया। कुछ इस तरह से सिलने के बाद अब हम यहाँ से इसके ऊपर एक पैर की सिलाई लगाते जाएँगे। कुछ इस तरह से देखो हमने प्लेटें डाल चुके हैं और अब हम सिलाई लगाते जाएँगे। सिलाई हम कुछ इस तरह से लगा देंगे। यहाँ देख के नीचे का हमारे नीचे दूसरा ताकि कोई सा कपड़ा हमारा सिला ना जाए, तो हम इसलिए इसको हटाते हुए कुछ इस तरह से हम सिलाई लगाते जाएँगे।
और यहाँ से हम सिलाई लगा के गए। देखो ये मैंने यानी कि मोहरी के लिए कंप्लीट करे, ये मैंने फोम ली है और फोम को कपड़े में इस तरह से लगा करके सिल देंगे और कुछ इस तरह से सिलते हुए अब हम सीधी सिलाई लगा देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं और मेरी वीडियो को देख रहे हो और मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाइएगा मेरी वीडियो को लाइक और कमेंट में लिखना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो आपको मिलती रहे फ्रेंड्स। तो मैंने कुछ इस तरह से ये सिल के अब हम यहाँ से कुछ इस तरह से हमने तो ये सिल दी, अब यहाँ मोहरी को ज्वाइंट कर लेंगे कुछ इस तरह से हम। तो ये मोहरी को तो मैं कुछ इस तरह से एक पैर की सिलाई लगाते हुए यानी कि एक्स्ट्रा, और मैं इसको यहाँ सिलाई लगाते लगाते इसको सीधे की साइड रखा मैंने मोहरी को और राइट यानी कि नीचे की साइड को फोल्ड कर दूँगी उल्टे साइड को। तो कुछ इस तरह से हम जब सिलते हुए यहाँ मैंने इस तरह से सिल दिए और देखो मैंने इसको अच्छे से फोल्ड कर दी। फिर मेरी सलवार कुछ इस तरह से बन के कंप्लीट हुई। ये मैंने इस तरह से कंप्लीट कर दी सलवार। तो फ्रेंड्स ये हमने फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय बाय।